इस्राइल पर इरान के हमले की आशंका के बीच मिडिलीस्ट में तनाओ और ज़ादा बढ़ गया है अगर इरान इस्राइल पर हमला करता है तो ये तीसरे विश्युद्ध की वजए बन सकती है क्योंकि मिडिलीस्ट के कई देश इरान का समर्थन कर सकते हैं भले ही इरान की मिडिलीस्ट के सबसे बड़े मुस्लिम देश सौधी अरब से टेंशन रही है लेकिन कई अरब मुल्क इरान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहते हैं अगर इसराइल के साथ जंग होती है तो इराक, सीरिया, लेबनान, तुर्किये, कतर, जॉडन जैसे अरब मुस्लिम देश इरान की पक्ष में खड़े नजर आ सकते हैं वहीं मुस्लिम देशों के अलावा भी कई ऐसे देश हैं जो इसराइल के खिलाफ इरान के समर्थन में खड़े हैं और रूस इन देशों में सबसे एहम हैं इसके लावा इरान के पक्ष में उत्तर कोरिया, चीन, कजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान भी इसराइल के खिलाफ युद्ध में कूट सकते हैं वहीं इसराइल के साथ अमेरिका के लावा पस्टमी देश मजबूती के साथ खड़े हैं हलंकि अमेरिका के अलावा दूसरे पस्टमी देश इस संभावित युद्ध में इसराइल का खुलकर साथ देंगे या नहीं इस पर संदे है